हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E thirteen Android mobile phone में आप जो है टच vibration setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये टच vibration setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। इसके बाद आपको नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको साउंड का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है टच वाइब्रेशन का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इसके सामने एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है। तो ये ब्लू कलर में बटन जो है आपका इनेबल हो जाता है, यानी कि ऑन हो जाता है, ठीक है। अब ये जो है टच vibration setting इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी एप्लीकेशन में होंगे, ठीक है, किसी भी एप्लीकेशन को आपने ओपन कर रखा है या फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी सेटिंग में या पेज पर होंगे, ठीक है। तो अगर आप किसी भी ऑप्शन को अगर आप टच करते हैं तो एक वाइब्रेशन क्रिएट होगा आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। वाइब्रेशन एक हल्का सा वाइब्रेशन क्रिएट होगा जो कि आपके हाथों पे महसूस होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं किसी भी ऑप्शन को टच करके दिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको उसका साउंड सुनाई नहीं देगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हाथों में वाइब्रेशन महसूस होता है, ठीक है। हम किसी भी ऑप्शन को टच करते हैं, चाहे हमारे ये मोबाइल फ़ोन के बैक बटन है, चाहे ओवरव्यू बटन है, चाहे ये होम स्क्रीन बटन है, ठीक है। तो ये डिस्प्ले के ऊपर में जितने भी ऑप्शन टच वाले होते हैं, टच वाले, वो ऑप्शन सेलेक्ट करते ही आपको जो है वाइब्रेशन क्रिएट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये सेटिंग इनेबल करके आप इसे ज़रूर यूज़ करके देखिए अपने फ़ोन में, आपको तब ये समझ में आ पाएगा, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है टच वाइब्रेशन। टच वाइब्रेशन जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा पूरा टाइप कर देना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा टच वाइब्रेशन का, इसे सेलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको खुद ब खुद डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।